बिहार का हक है स्पेशल स्टेटस और इसको हम लेके रहेंगे। हम बिहारी हैं, ना थके हैं, ना हारे हैं, ना झुके हैं, हम जीत के अपना हक लेंगे।
नमस्कार, मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं Bihar InShots. आज हम बात करने वाले हैं बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलवाने की। जी हां, एक बार फिर से ये मुद्दा बिहार की राजनीतिक गलियारों में उठने लगा है और कहीं ना कहीं इस पे राजनीति भी शुरू हो चुकी है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि बीते दिनों हमने आपको एक खबर दिखाई थी जहां पर जदयू के वरिष्ठ नेता और बिहार सरकार में मंत्री विजेंद्र यादव ने साफ लफ्जों में या इशारों इशारों में ये कहते हुए नजर आ रहे थे कि वो अब विशेष राज्य का दर्जे की मांग करते करते केंद्र सरकार से थक चुके हैं। अब वो ऐसा नहीं करने वाले हैं, इसके जगह वो विशेष सहायता की मांग जरूर करेंगे। लेकिन इस पूरे मामले पर, इस पूरे विषय पर जो हम के राष्ट्रीय प्रवक्ता है, हम पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता डॉक्टर DanishRizwan, वो बहुत कुछ आज बोल गए। उन्होंने कहा है कि जिस राजनीतिक दल को इस मामले से पीछे हटना है वो हटे, लेकिन इसके अलावा भी वो और क्या कुछ कह रहे हैं आप खुद सुनिए।
देखिए, विशेष राज्य के दर्जा मामले को लेकर के जिस राजनीतिक दल को पीछे हटना है हट जाए, ये एजेंडा सदन से पारित एजेंडा है और बिहार को स्पेशल स्टेटस मिलना चाहिए। इसके लिए जिन्हें बैकफुट पे जाना है चले जाए। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के नेता श्री जीतन राम मांझी जी ने स्पष्ट तरीके से कहा है कि ये एजेंडा कायम रहेगा। बिहार का हक है स्पेशल स्टेटस और इसको हम लेके रहेंगे। उसके लिए चाहे जो भी संघर्ष करना पड़े, हम उस संघर्ष को करने को तैयार हैं। और हम माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से अनुरोध करते हैं कि एक कमेटी बनाए, जो कमेटी पुनः विशेष राज्य के दर्जा के लिए माननीय प्रधानमंत्री महामहिम राष्ट्रपति से मुलाकात करे और बिहार को किसी भी कीमत पर स्पेशल स्टेटस दिलवाए। हम बिहारी हैं, ना थके हैं, ना हारे हैं, ना झुके हैं, हम जीत के अपना हक लेंगे।
तो आपने सुना कि किस तरीके से DanishRizwan ने साफ लफ्जों में कह दिया है कि जिस राजनीतिक दल को इस पूरे मामले से बैकफुट पर जाना है वो जा सकते हैं, लेकिन ये मामला सदन से पारित है और हम इसके लिए लगातार आवाज उठाते आए हैं और उठाते आएंगे। उन्होंने ये भी कहा है कि बिहारी और बिहारी पैच, उन्होंने ये भी कहा है कि हम बिहारी है, बिहारी न कभी थके हैं, न रुके हैं, न झुके हैं। उन्होंने ये बात इस सिलसिले में की है कि कैसे बिहार को विशेष राज्य की दर्जा दिलवाने की जो बात है उसके लिए उन्होंने साफ लफ्जों में कह दिया है कि वो इसके लिए ना कभी रुके थे, ना कभी रुके हैं और लगातार वो केंद्र से इस चीज की मांग करते रहेंगे। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, फेसबुक पेज को लाइक करिए। धन्यवाद।